Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umra. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी ऐसा नहीं सर जो छोड़ा जाता है। 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से, मजेदार और लाजवाब तरीके से। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। मैंने कहा ठीक है सर, जब बढ़िया और शानदार तरीके से दी जाती है क्वालिटी एजुकेशन तो फिर क्या दिक्कत की बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देख लेंगे अपन। क्या सर, देख लेंगे अपन, <coughs> बिल्कुल बढ़िया तरीके से देख लेंगे, एक तरफा तरीके से, ठीक है। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, जैसे कि अभी बताया, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे आपके सारे टॉपिक वाइज क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन दी जाती है, जिस पे सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs सब कुछ करवाए जाते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं class sorry Magnet Brains Hindi medium की, तो क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें cbse बोर्ड और आपके दिल्ली बोर्ड के अलावा चार स्टेट बोर्ड को ही कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड, चारों बोर्ड को कवर किया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है कहीं से कहीं तक। और सबसे इंपॉर्टेंट ई बुक्स, E-Notes ये भी अवेलेबल करता है Magnet Brains, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से लिंक को उठा लीजिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा डन सर, मैंने कहा डन सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो फाइनली अपन देख रहे हैं आज ncert Exemplar equilibrium चल रहा है Chapter 7, और Chapter 7 में भी क्या assertion and reason type questions, assertion and reason type questions आने वाले। मैंने कहा ठीक है सर, और इसमें भी क्या है type 5, type 5 है रे बबुआ, क्या है type 5, मजा आएगा type 5 के अंदर, एक नंबर मजा आएगा। और अगर नहीं आए तो बता देना सर, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। इसके बाद बस एक ही टाइप बचेगा जिसको अपन कहते हैं टाइप 6, जिसको अपन कहते हैं टाइप 6, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। तो बढ़े आगे, जल्दी बोलो सर, सर जल्दी बोलो तभी मजा आने वाला है। तो ये लीजिए सर, पहला क्वेश्चन आपके सामने, पहला क्वेश्चन आपके सामने। In the following questions, a statement of assertion A followed by a statement of reason R is given. Choose the correct option out of choices given below each question. आपको चॉइस दे रखी है, उसमें आपको चॉइस करके बताना है, चूज करके बताना है कि कौन सी चॉइस सही होगी। ए जिसमें जनरली यही होता है कि असर्शन रीजन दोनों सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। बी असर्शन रीजन दोनों सही है बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तीसरा होता है असर्शन सही है रीजन गलत है, और चौथा असर्शन गलत है और रीजन सही है, या शायद दोनों गलत होते हैं, ऐसा भी होता है। तो भैया अब मजा आएगा, देख लो एक बार। चलो पहले क्वेश्चन पे आ जाऊं, पहले क्वेश्चन पे आ जाऊं, ठीक है। Increasing order of acidity of hydrogen halide is this.
मतलब HF से ज्यादा एसिडिक कौन है? HCl। HCl से ज्यादा एसिडिक कौन है? HBr। HBr से ज्यादा एसिडिक कौन है? HI। Sir जब भी कभी ऐसा हो कि सेम ग्रुप के हो, सेम ग्रुप के, भैया आपके पास ये सबके सब सेम ग्रुप के हैं जो कि हैं ग्रुप नंबर 17, जो कि हैं ग्रुप नंबर 17, जैसे कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये चारों के चारों सेम ग्रुप के हैं। ये जो चारों हैं सेम ग्रुप के हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। और अगर चारों सेम ग्रुप के हैं फिर तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। चारों अगर सेम ग्रुप के हैं फिर तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। तब अगर चारों सेम ग्रुप के होते हैं तब अपन देखते हैं बेटा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर एसिडिटी के अंदर जिसको कहते हैं बॉन्ड लेंथ। और बॉन्ड लेंथ जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एटॉमिक साइज के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? एटॉमिक साइज के। मैंने कहा ठीक है सर, मतलब जिसका एटॉमिक साइज ज्यादा होगी उसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी, और अगर बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी तो जल्दी टूटेगा, और जल्दी टूटेगा तो उतना जल्दी H plus पानी में चला जाएगा। इसीलिए सर HI में आयोडीन का साइज सबसे बड़ा है, सबसे बड़ी बॉन्ड लेंथ, जल्दी टूटेगी जल्दी H plus देगा, उससे कम, उससे कम, उससे कम। और हमने पढ़ा है जो H plus जल्दी देता है वो एसिडिक सबसे ज्यादा होता है। तो भैया असर्शन 100% ट्रू है। असर्शन जो है 100% क्या है? ट्रू है, ट्रू है, ट्रू है। असर्शन 100% क्या है? ट्रू है। एक बार चेक कर लो, असर्शन जो है 100% ट्रू है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा बिल्कुल सही है, आप कह रहे हो तो 100% ट्रू होगा। रीजन क्या बोल रहा है ये? While comparing acid formed by the elements belonging to the same group of periodic table, देखा क्या बोल रहा है, एक ही ग्रुप से अगर है उनको कंपेयर कर रहे हो तो HA bond strength, HA bond strength, उसकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है is more important factor for determining acidity of an acid than the polar nature of the bond. फिर बॉन्ड स्ट्रेंथ, बॉन्ड लेंथ, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्या निकालने के लिए, आपकी भैया एसिडिक नेचर निकालने के लिए। तो रीजन भी करेक्ट है किसके लिए, असर्शन के लिए। तो 100% रीजन आपका सही है, 100% रीजन आपका सही है। तो इसके हिसाब से असर्शन रीजन दोनों सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। और अगर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है तो आप जानते हो आंसर होगा both A and R is the, A and R are true and R is the correct explanation of A. R is correct explanation of A. तो सर ए फॉर आलू आंसर, ए फॉर आलू आंसर। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी ले लिया। चलो सेकंड वाला क्वेश्चन, ये देखिए, ये रहा सेकंड क्वेश्चन।
चलो तो सेकंड क्वेश्चन रीड कर लें, क्या बोलना चाह रहा है। बढ़िया है सर, मजा आएगा, देखो कैसे। Assertion, a solution containing a mixture of acetic acid and sodium acetate maintains at a constant value of pH on adding a small amount of acid or alkali. देखो सर किस किस को मिला रहे हैं पहले तो ये बताओ। सर आपने क्या करा है, एसिटिक एसिड को मिलाया है। पहली बात किसके साथ, सोडियम एसिटेट, ठीक है, ये आपका एक सॉल्ट है और ये आपका वीक एसिड है। <coughs> जब आप ये मिलाते हो ना सर, ये बनाता है एक बफर सॉल्यूशन, ये बनाता है बफर सॉल्यूशन, और वो भी ऐसा नहीं, acidic buffer solution, acidic buffer solution बनाता है, ठीक है। और बफर सॉल्यूशन की एक तरीके से ये बोलिए सर कैपेसिटी है, बफर सॉल्यूशन की एक प्रॉपर्टी है कि उसके अंदर अगर आपने थोड़ा बहुत एसिड या बेस डाला है <coughs> उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आपने उसके अंदर कोई भी एसिड या बेस को ऐड किया है तो। यहां पर अगर आप एसिड डालो और यहां पर आप बेस डालो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, नहीं पड़ने वाला है। ये बात मान के चलिए, ये बात मान के चलिए। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है फिर, मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है फिर तो बात क्लियर हो गई एकदम, एक तरफा बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, डन, ठीक है। तो ये पॉइंट तो सही है। अब सेकंड पे आते हैं। A solution containing a mixture of acetic acid and sodium acetate act as buffer solution around 4.75. 4.75 that means acidic buffer, यही तो मैंने कहा था। तो सर जो मैंने इसका रीजन दिया वही नीचे लिखा हुआ है, मतलब असर्शन और रीजन दोनों करेक्ट है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो आप फिर जान गए कि क्या आंसर आने वाला है, और इस बार दूसरे कलर से आंसर को मार्क करेंगे। चलो, both A and R true and R is the correct explanation of A and R is the correct explanation of A. Check कर लो एक बार, and R is the correct explanation of A. Check करके बताओ जरा जल्दी, <coughs> चेक करके बताओ जरा जल्दी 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 जल्दी। कोई भी दिक्कत की बात यहां तक नहीं आनी चाहिए, मेरे हिसाब से तो नहीं आएगी सर, फटाफट चेक कर लो, मेरे हिसाब से तो नहीं आएगी, फटाफट चेक कर लो। एक तरफा बोले तो एक तरफा, जल्दी डन, चेक करें। कहा ही था ए आएगा, <coughs> कहा ही था कि ए आएगा। चलो डन, ये देखो सर नेक्स्ट क्या बोल रहा है समझते हैं, नेक्स्ट क्या बोल रहा है समझते हैं। देखो असर्शन की बात करने वाले हैं पहले।
The ionization of hydrogen sulphide in water is low in the presence of hydrochloric acid. मतलब जो H2S है ना, जो H2S है ना, इसका आयोनाइजेशन कम है। किसके प्रेजेंस में? HCl के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में? HCl के प्रेजेंस में। तो सर अगर अपन बात करें HCl के प्रेजेंस में आयोनाइजेशन कम है किसका? H2S का। मतलब कुछ तो बात है, कुछ तो बात है, तभी कम है, नहीं तो कम क्यों होता? तभी कम है, नहीं तो कम क्यों होता? मैंने कहा सर रीजन बहुत इजी है, मैं बता दूँ रीजन, ठीक है सर। यहाँ पर हो जाता है कॉमन आयन इफेक्ट। देखिए hydrogen hydrogen common ion effect, और इसके जो H plus होते हैं वो कॉमन आयन इफेक्ट की वजह से जो वीक एसिड है, जो सॉरी वीक इलेक्ट्रोलाइट है, उसके आयोनाइजेशन एनर्जी, आयोनाइजेशन को क्या कर देता है? कम कर देता है। तो यहाँ पर एक फिनोमेना होता है जिसको अपन कहते हैं कॉमन आयन इफेक्ट, और इस कॉमन आयन इफेक्ट की वजह से आयोनाइजेशन ऑफ वीक इलेक्ट्रोलाइट या फिर बोले H2S कम हो जाएगा, और जब कम हो जाएगा तो वो ज्यादा टूटेगा <coughs> नहीं। दैट मींस आपका ये आंसर सही तो है, मतलब असर्शन जो बोल रहे थे सही है, और उसका रीजन क्या है? Common ion effect. मैंने कहा ठीक है सर। अब रीजन क्या बोलता है? Hydrogen sulphide is a weak acid, बात तो सही है, लेकिन इसका रीजन थोड़ी है। H2S पक्की बात है, H2S कोई बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है, ये वीक एसिड में ही आता है। बात तो ये भी सही है, मतलब दोनों के दोनों पॉइंट आपस में सही है, रीजन भी सही है और असर्शन भी सही है, लेकिन रीजन वो नहीं है जो हमें चाहिए था, रीजन वो नहीं है जो हमें चाहिए था। तो मैंने कहा ठीक है भैया, करेक्ट रीजन यहां पर करेक्ट एक्सप्लेनेशन अवेलेबल नहीं है, और करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है तो फिर क्या आएगा आंसर? देखिए sir, both A and R true, दोनों सही है, but R is not correct explanation of A, क्योंकि करेक्ट एक्सप्लेनेशन था तो था कॉमन आयन इफेक्ट, लेकिन कॉमन आयन इफेक्ट ना होके हमारा रीजन कुछ और दिया था, लेकिन रीजन भी एक करेक्ट स्टेटमेंट्स में से हमारा है। मैंने कहा ठीक है सर, रीजन भी हमारा करेक्ट स्टेटमेंट्स में से है। मैंने कहा ठीक है सर, आपकी बात एकदम सर आंखों पे, <coughs> बिल्कुल सही है, done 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 done.
बढ़े आगे, कंफर्म, क्लियर है? चलो ये देखिए बी आया आंसर। हाँ, अब यहां पर क्या कह रहा है? <coughs> कह रहा है for any chemical reaction at a particular temperature, कोई भी एक केमिकल रिएक्शन है लेकिन पर्टिकुलर टेम्परेचर पे बात कर रहा है, मतलब टेम्परेचर एक जगह पे फिक्स रखे। The equilibrium constant is fixed and is a characteristics property. बिल्कुल सही बात है सर, हमने जानते हैं एक टेम्परेचर पे अगर चीजें चल रही है, टेम्परेचर फिक्स कर दिया मान लो 20 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसका जो equilibrium कांस्टेंट है के equilibrium, वो भी आपका क्या रहेगा, फिक्स्ड रहेगा सर। और ये तो एक कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी थी, जब मैंने equilibrium पढ़ाया था आपको उसके आगे की कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज में मैंने बताया था। क्यों? क्योंकि equilibrium कांस्टेंट जो होता है वो भैया डिपेंडेंट होता है टेम्परेचर पे। किस पे डिपेंडेंट होता है? टेम्परेचर पे। अगर आप टेम्परेचर चेंज करोगे तो equilibrium कांस्टेंट भी चेंज होने की संभावना है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। तो सर 100% ये पॉइंट सही है, कोई इस पॉइंट को काट नहीं सकता, इतनी गारंटी मैं आपको देता हूं। कोई भी इस पॉइंट को काट नहीं सकता, इतनी गारंटी मैं आपको देता हूं। लिखवा लो, क्या सर लिखवा लो इस पॉइंट को। कोई भी इस पॉइंट को अगर काट दे तो बात वाली बात, कैसी वाली बात? बात वाली बात। हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट सही बात है सर, हंड्रेड परसेंट सही बात है कि ऊपर वाला असर्शन एकदम करेक्ट है। करेक्ट बोले तो करेक्ट, एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट। मैंने कहा ठीक है सर, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। रीजन पे आ जाते हैं, रीजन पे आ जाते हैं, रीजन पे आ जाते हैं, जरा आ जाओ। Equilibrium constant is independent of temperature. क्या फालतू बात कर रहा है? अभी हमने बोला डिपेंडेंट है, ये इंडिपेंडेंट बोल रहा है। सर ये रॉन्ग नंबर है, ये क्या है? रॉन्ग नंबर है। क्या है सर? रॉन्ग नंबर है, रॉन्ग नंबर। तो रीजन आपका गलत है, आपका असर्शन सही है। रीजन गलत है, आपका असर्शन सही है। रीजन गलत है, आपका असर्शन सही है। ठीक है, चलो तो इस हिसाब से तो भैया पहला वाला तो नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें हमारा क्या होता है, रीजन भी सही होता है, दूसरे वाले में भी रीजन सही होता है। ठीक है, तो भैया रीजन गलत है, असर्शन सही है ना, तो देखो सी फॉर कूट आंसर आया इस बार। आहा ला ला कूट आंसर।
कैसा आंसर है भैया? कूट आंसर, देख लो कूट आंसर है। कैसा आंसर है? कूट आंसर, देख लो एक बार, बिल्कुल देख लो, बिल्कुल देख लो, कूट आंसर है इस बार। डन। कैसा आंसर है? कूट आंसर है। सी फॉर कूट आंसर। क्लियर है? पक्का 47 क्लियर? देख लेते हैं एक बार। मैंने कहा ही था सर, जो बोल रहा हूं वही आंसर आएगा, टेंशन नहीं लेना है बस। अगर आप टेंशन लोगे तो फिर फंसते चले जाओगे, इसलिए टेंशन में बिल्कुल नहीं फंसना है। अच्छा यहां तक क्लियर है? एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जो भी एक्सप्लेनेशन करवाया मैंने, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर एक बार भैया लाइक वाला दिल हो जाए। ले लिया स्क्रीनशॉट? ठीक है, चलो भाई एक बार अब लाइक शेयर हो जाए जल्दी। भाई बड़े दिन बाद दिल बना रहा हूं, आप कहोगे सर दिल विल भूल गए थे, मैंने कहा लो यार काएगा दिल विल भूल गए थे, ये देखो कैसे भूल गए थे दिल, ये देखो कितना बढ़िया दिल है, एकदम दिल। चलो ये लो, एक तरफा दिल है। जल्दी जल्दी जल्दी, जितना जल्दी नोट डाउन करेंगे उतना मजा आएगा। A is true but R is false, ये अपना राइट आंसर है। ठीक है, डन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। <coughs> चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पे। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है? Assertion, aqueous solution of ammonia carbonate is basic. Ammonium carbonate, sir ammonium carbonate होता क्या है? हाँ सर, कार्बोनेट्स वगैरह जो होते हैं ना सर, वो बेसिक नेचर के ही होते हैं हमारे कार्बोनेट्स। तो अगर आप इसका सॉल्यूशन तैयार करेंगे, अगर ये बेसिक नेचर का अगर इसका सॉल्यूशन तैयार करेंगे तो कोई भी बेस की चीज हम पानी में डालेंगे तो भैया वो बेसिक हो जाएगी। मतलब मेरे को लग रहा है असर्शन एकदम सही है सर, असर्शन में कोई दिक्कत की बात नहीं है, 100% करेक्ट है। <coughs> एकदम मुन्ना सी बात करिए। रीजन पढ़ के देखो, रीजन पढ़ के देखो, शायद रीजन में कुछ छुपा हो। रीजन पढ़ के देखो, रीजन में कुछ छुपा हो। अब रीजन क्या कह रहा है वो समझना। Acidic basic nature of a salt solution of a salt of weak acid and weak base depends on Ka and Kb value of the acid and the base forming it. बेटा ये बात बहुत जरूरी है।
भाई आपका सॉल्ट किससे तैयार हुआ है, ठीक है, आपका सॉल्ट ये जो तैयार हुआ होगा, लेट सपोज अमोनियम हाइड्रोक्साइड होगा और कार्बोनिक एसिड होगा, कार्बोनिक एसिड वीक होता है <coughs> और अमोनियम हाइड्रोक्साइड अगर देखा जाए तो वो ज्यादा बेसिक है एज कंपेयर टू उसके एसिडिक नेचर से, इसलिए आपका बेसिक नेचर ज्यादा हुआ। अब ये जो हम कहते हैं ना कि किसी का बेसिक नेचर ज्यादा है, एसिडिक नेचर ज्यादा है, तो वो कैसे पता लगाते हैं, के ए और के बी से। <coughs> डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ एसिड और डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ बेस। तो के ए और के बी ही डिफाइन करके बताता है कि सर ये आपका बेसिक नेचर का होगा कि आपके एसिडिक नेचर का होगा। तो भैया रीजन एकदम करेक्ट है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका सर, हमारे 48 का। बिल्कुल सर, बिल्कुल देख लीजिए, ए फॉर आलू आंसर, ए फॉर आलू आंसर, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आई है, एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन है, जल्दी नोट डाउन करेंगे। चलिए <clears throat> तो बड़े अगले वाले पे कर लिया इसका स्क्रीनशॉट, बढ़िया क्वेश्चन था सर। अब इसमें क्या है ना सर, दो क्वेश्चन और है, <coughs> दो क्वेश्चन और है, और फाइनली ये क्या हो जाएगा आपका, खत्म हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है सर, अगर फाइनली खत्म हो रहा है तो फिर तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। मैंने कहा दिक्कत की बात वैसे भी नहीं है सर, दिक्कत की बात वैसे भी नहीं है, आप लोग टेंशन ना लो बस। क्या है सर, टेंशन ना लो, अपन खत्म कर लेंगे बढ़िया तरीके से। क्या कह रहा है सुनिए जरा, An aqueous solution of ammonium acetate can act as buffer. Sir पहली बात तो आप समझो, अमोनियम एसीटेट की बात कर रहे हैं, अमोनियम एसीटेट मतलब C H three C O O, यही होगा, ये माइनस ये अपना प्लस, काय से बने ये दोनों, <coughs> एक आपका एसिटिक एसिड और एक आपका NH4OH, यही होगा। ये आपका होता है वीक बेस और ये होता है आपका वीक एसिड। वेरी गुड, इससे तैयार हुआ है सर। तो ये तो एज अ बफर की तरह यूज होगा नहीं, नहीं सर। और दूसरी बात, अकेला डाला है ना, इसके साथ कोई एसिड है ना इसके साथ कोई बेस है, कुछ भी नहीं है इसके साथ। तो सर पहला वाला जो पॉइंट है वो तो टोटली <coughs> हटाने वाला है, aqueous solution of ammonium acetate can act as buffer, नहीं। लेकिन यह बात सही है, रीजन में सही है कि एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है, एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है एंड अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक वीक बेस है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक वीक बेस है। यह बात 101% सही है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं थी कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो है वीक बेस है और एसिटिक एसिड आपका वीक एसिड है, तो यह बात बिल्कुल सही है। तो मतलब रीजन आपका 100% करेक्ट है और असर्शन आपका करेक्ट नहीं है।
असर्शन आपका करेक्ट नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है फिर, मतलब रीजन करेक्ट है और असर्शन करेक्ट नहीं है, तो असर्शन तो सिर्फ एक ही में गलत है सर। ये देखो assertion is false but reason is true. मैंने क्या कहा आपको, हर जगह <laughs> ये चेंज हो जाते हैं, हर जगह ये चेंज हो जाते हैं, इसलिए मैं बोलता हूं थोड़ा ध्यान से। आंसर्स जो होते हैं ना ए बी सी डी, ये थोड़े चेंज हो जाते हैं। A is false but R is true, A is false but R is true, ये देख लीजिए। मैंने कहा ठीक है सर, डन, एक नंबर, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा लगे रहने वाली <coughs> जरूरत है। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अगले वाले पे चलते हैं। मेरे हिसाब से इसके बाद वाला लास्ट ही है, इसके बाद वाला लास्ट ही है। जल्दी, कोई दिक्कत तो नहीं? इसके बाद वाला लास्ट ही है। हो गया, चलो ये देखिए। अब ये assertion in the dissociation of PCl5 at constant pressure and temperature. क्या बोल रहा है? Dissociation of PCl5। किसकी बात कर रहा है? Dissociation of PCl5। मतलब PCl5 जब टूट रहा है तो क्या बना रहा होगा? PCl3 plus Cl2, यही बना रहा होगा। बिल्कुल सर यही बनाएगा। अब इसमें dissociation of PCl5 at constant pressure and temperature, adding of helium, बात को समझना, यहां क्या बात कर रहे हैं? एडिंग ऑफ हीलियम मतलब आपने एक इनर्ट गैस को ऐड करा है। एडिंग ऑफ हीलियम मतलब इनर्ट गैस को ऐड किया हुआ है। किसको ऐड किया हुआ है? इनर्ट गैस को ऐड किया हुआ है। मैंने कहा ठीक है सर, अगर इनर्ट गैस को ऐड किया है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। At equilibrium increases the dissociation of PCl5, तो कह रहा है डिसोसिएशन बढ़ जाएगा PCl5 का। ऐसे कैसे बढ़ जाएगा? ऐसे कैसे बढ़ जाएगा? कुछ भी। अब आप ये तो बताते इनर्ट गैस आपने एट कांस्टेंट वॉल्यूम या प्रेशर पे ऐड करिए, तो सर बिल्कुल गलत है ये स्टेटमेंट। मैं तो बात नहीं मानूंगा इसकी, मैं तो बात नहीं मानूंगा, बिल्कुल नहीं। Increases the dissociation of PCl5 नहीं मान। और रीजन क्या दे रहा है? Helium remove Cl2 from the field of action. मतलब वो ये कह रहा है कि यहां से क्लोरीन को हीलियम ले जाता है, यहां से क्लोरीन को हीलियम ले जाता है। कहां ले जाता है बे? कहां ले जाता है? कहीं नहीं ले जाएगा, हीलियम कहीं नहीं ले जाता। तो भैया रीजन भी गलत है मेरे हिसाब से तो। तो असर्शन रीजन दोनों रॉन्ग है, असर्शन रीजन दोनों रॉन्ग है, और इसका एक ही ऑप्शन है, ये लो धोखा मिल गया। ये तमाशा मुस्कुराकर हम भी देखेंगे। तो भैया धोखा जरूरी होता है कभी कभी।
क्या सर धोखा जरूरी होता है कभी कभी? बिल्कुल यह बात पता होनी चाहिए आपको, धोखा जरूरी होता है कभी कभी, बिल्कुल डन। तो फाइनली धोखा मिल गया है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। तो final D is the right answer, D is the right answer. मैंने कहा ठीक है sir, D is the right answer. D for धोखा हो गया, डी फॉर धोखा हो गया। मैंने कहा ठीक है सर, डी फॉर धोखा हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का क्लियर है, 101% क्लियर है, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है। तो सर फाइनली ये देखिए डी आंसर है, और यहां पे सारे असर्शन रीजन होते हैं समाप्त। मैंने कहा सर मजा तो आया हुआ, <coughs> आप ऐसा नहीं बोल सकते कि समझ में नहीं आया होगा या मजा नहीं आया होगा। हर एक क्वेश्चन की पूरी प्रैक्टिस करिए कि आपको समझ में आना चाहिए, और आया भी होगा यार सर, ऐसा तो नहीं है कि कोई चीज क्लियर नहीं हुई होगी, कोई चीज आपसे बनी नहीं होगी, 101% सारी चीजें क्लियर हुई होगी और समझ में भी आई होगी, ठीक है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो लिखो कमेंट सेक्शन में सर, लिखो। और सर अगर आज कोई भी नया आया हो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर्स का सही टाइमिंग पता चल जाए। रेगुलरली मैं आपको क्लास 11th और 12th के recorded as well as live lectures दे रहा हूं, बस प्रैक्टिस करो यार, पूरी जान लगाई जा रही है आपके पीछे, बस अब मेन काम आपका है। अगर आप घर जाके प्रैक्टिस नहीं करोगे, टाइमली आओगे नहीं, देखोगे नहीं सारी चीजें, तो फिर मजा नहीं आएगा। और इतनी मेहनत चल रही है तो एक बार लाइक और शेयर तो बनता है, एक बार लाइक और शेयर तो बनता है। और ये सिर्फ Chemistry में नहीं, हर सब्जेक्ट में आपको कर रहे हैं, तो हर टीचर तैयार है सर, बस आप लगे रहो। पूरा Magnet Brains तैयार है, आप सभी जानते हैं। और Magnet Brains के दो चैनल हैं, आपको पता ही है, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। अगर मैं इंग्लिश मीडियम की बात करूं, <coughs> cbse और दिल्ली बोर्ड कवर करवाया जाता है। वहीं मैं हिंदी मीडियम की बात करूं तो cbse दिल्ली बोर्ड के अलावा Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड ये भी कवर करते हैं बढ़िया और शानदार तरीके से। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश ये भी कवर करवाया जाता है शानदार और मजेदार तरीके से। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। और सबसे इंपॉर्टेंट, जिस बच्चे को E-Notes और ई बुक्स चाहिए वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर एक लिंक मिलेगी, क्लिक करिए, सीधे उठा लीजिए नोट्स को, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। तो sir type five <coughs> sorry type 5 खत्म खत्म। अब एक ही पार्ट बचा है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, तो वो आएगा कब? कल। सर कितने बजे? बेटा यही वक्त, यही समय, यही अपना बस दिनचर्या है, इसी वाले पे ही आना है और इसी पे ही अपन को काम करते हुए चलना है। तो सेम टाइम सेम जगह, तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।